बिहार में जिस तरीके से शिक्षक बहाली हुई है, लगातार इसको लेकर BPSC आयोग के द्वारा जांच हो रही है और फर्जी शिक्षकों को पकड़ा जा रहा है। ऐसे में एक ऐसा ही मामला सामने निकल के आया है, मुजफ्फरपुर का मामला है, जहां यह बताया जा रहा है कि फर्जी शिक्षक को बर्खास्त किया गया है। ऐसे में कहीं ना कहीं लगातार बिहार में जिस तरीके से BPSC के द्वारा शिक्षक बहाली को देखते हुए परीक्षा ली गई थी, जो वर्तमान में BPSC से पास शिक्षक बने उनके thumb impression का जांच हो रहा है और जो फर्जी शिक्षक बहाल हुए फर्स्ट फेज की बहाली में, सेकंड फेज की बहाली में, उनको कहीं ना कहीं पकड़ा जा रहा है, तो वहीं कईयों को बर्खास्त किया गया है। ऐसे में बिहार के मुजफ्फरपुर से खबर निकल के आई है सामने, एक और BPSC शिक्षक को बर्खास्त कर दिया गया है। मामला फर्जी तरीके से शिक्षक बहाली का है। मुजफ्फरपुर जिला शिक्षा अधिकारी ने गुरुवार को मुरैल प्रखंड के BPSC शिक्षक शशिभूषण कुमार को सेवा से बर्खास्त कर दिया है। विभाग के इस कदम से फर्जीवाड़ा करने वाले माफिया की बेचैनी इन दिनों बढ़ी सी नजर आ रही है। ऐसे में मुजफ्फरपुर जिला शिक्षा अधिकारी ने गुरुवार को मुरैल प्रखंड के BPSC शिक्षक शशिभूषण को सेवा से सीधे सीधे कहीं ना कहीं कर दिया है। मामला कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि फर्जी तरीके से शशिभूषण बहाल हो गए थे और बहाल होकर लगातार कार्यरत थे। बता दें आपको कि विभाग के इस कदम से लगातार जो फर्जीवाड़ा कर बहाल हुए हैं शिक्षक, या फिर देखा जाए तो जो माफिया है फर्जीवाड़ा करवा कर बहाल करवाए हैं शिक्षकों को, उनके अंदर कहीं ना कहीं डर सा माहौल देखने को मिल रहा है। तो वहीं माफिया की बेचैनी जो है वो कहीं ना कहीं बढ़ी हुई नजर आ रही है। बिहार लोक सेवा आयोग से चयन के बाद शशिभूषण कुमार को उत्क्रमित मध्य विद्यालय वर्ग वन टू फाइव विषय सामान्य को देखते हुए जो बोरिया है मुजफ्फरपुर का, उसमें नियुक्त किया गया था। ऐसे में शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव को कहीं ना कहीं BPSC शिक्षक बहाल में गड़बड़ी होने की जानकारी मिली। इसके बाद विभाग ने thumb impression व अन्य जांच कराने का फैसला लिया। इसी क्रम में 4 जनवरी को मुरैल प्रखंड के सभी शिक्षकों को thumb impression के लिए बुलाया गया था। उन्होंने 5 जनवरी को कहीं ना कहीं उपस्थित होकर thumb impression कराया, लेकिन थंब नहीं मिला। ऐसे में कहा गया कि सभी जो है कहीं ना कहीं संगत कागजात के साथ फिर से थंब का मिलान किया जाएगा। जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय ने 8 जनवरी को उक्त शिक्षक को पत्र के माध्यम से बुलाया, लेकिन वो उपस्थित नहीं हुए। शिक्षा विभाग ने उत्क्रमित मध्य विद्यालय जो है कहीं ना कहीं मुजफ्फरपुर का बोयरिया में, इसको देखते हुए बोयरिया मरौल की प्रभारी प्रधानाध्यापिका को पूरे मामले की जानकारी दी गई। इस बीच शिक्षक शशिभूषण कुमार 6 जनवरी से बगैर सूचना स्कूल से अनुपस्थित हो गए। इसके साथ ही डाक के माध्यम से 10 जनवरी को अपना त्याग पत्र विभाग को उन्होंने भेज दिया। शिक्षा विभाग को कहीं ना कहीं छानबीन के क्रम में पता चला कि परीक्षा के दौरान फर्जीवाड़ा हुआ है और फर्जीवाड़े तरीके से कहीं ना कहीं शशिभूषण बहाल हो गए हैं। उनसे अपने स्थान पर दूसरे व्यक्ति को परीक्षा में सुनियोजित तरीके से कहीं ना कहीं सम्मिलित कराने का षड्यंत्र किया था और इसको देखते हुए इस वजह से thumb impression के लिए उपस्थित वो नहीं होकर अपना त्याग पत्र डाक के माध्यम से कार्यालय को भेज दिए हैं। जिला शिक्षा अधिकारी ने गुरुवार को शशिभूषण कुमार को सेवा से बर्खास्त कर दिया है, तो वहीं कार्रवाई करने की भी बातें कही जा रही है। तो फिलहाल फर्जी शिक्षकों का आंकड़ा लगातार देखने को मिल रहा है। देखा जाए तो मुजफ्फरपुर से खबर निकल के आई है सामने, जहां शशिभूषण फर्जी तरीके से बाहर बहाल हो गए थे और लगातार कार्यरत होकर काम कर रहे थे। शिक्षक बहाली जिस तरीके से बिहार में हुई है फर्स्ट पेज की और सेकंड पेज की, उसको देखते हुए काफी सारे फर्जीवाड़े के आरोप लग रहे हैं और उसको लेकर बायोमेट्रिक जांच हो रहा है, तो वहीं फर्जी कई शिक्षक पकड़ा रहे हैं। और भी तमाम खबरों के लिए एनबीसी 24 के साथ बन रहे हैं। पटना से सहयोगी अमित के साथ अभिषेक रिपोर्ट।